नमस्कार, Money9 पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं संदीप ग्रोवर, आप देख रहे हैं Corporate Central. Corporate Central एक ऐसा शो है जिसमें हम आपको Corporate जगत की दिन भर की बड़ी खबरें बताते हैं। इसके अलावा कुछ दमदार स्टॉक्स पर भी फोकस करते हैं, उसके पीछे की वजह भी जानने की कोशिश करते हैं और आखिर में आपको बताते हैं उन ट्रिगर्स के बारे में जिन पर बाजार की नजर रहने वाली है। तो चलिए Corporate से जुड़ी बड़ी खबरें सबसे पहले आपको बताते हैं और आज के एपिसोड की शुरुआत करते हैं। पहली खबर, Adani को मिला धारावी प्रोजेक्ट। सोमवार 17 जुलाई को Adani समूह से जुड़ी तीन अहम खबरें सामने आई हैं। पहली ये कि महाराष्ट्र सरकार ने Adani ग्रुप की कंपनी Adani रियल्टी को मुंबई में धारावी के रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट को शुरू करने की अनुमति दे दी है। करीब आठ महीने पहले इस प्रोजेक्ट के लिए Adani रियल्टी ने शुरुआती दौर में सबसे ज्यादा पाँच हजार उनहत्तर करोड़ रुपए के निवेश के लिए बोली लगाई थी। Adani रियल्टी को यह प्रोजेक्ट सात वर्षों में पूरा करना होगा। पूरा प्रोजेक्ट करीब तेईस हजार करोड़ रुपए का है। Adani समूह से जुड़ी दूसरी खबर यह है कि ग्रुप के चेयरमैन गौतम Adani ने बांग्लादेश की पीएम शेख हसीना से मुलाकात की है। समूह की कंपनी Adani पावर ने झारखंड के गोड्डा प्लांट से बांग्लादेश को फुल लोड बिजली सप्लाई शुरू कर दी है और उसके बाद ये मुलाकात की गई है। Adani समूह से जुड़ी एक खबर यह भी है कि ग्रुप की एनबीएफसी कंपनी Adani कैपिटल को खरीदने की दौड़ में बेन कैपिटल सबसे आगे हो गई है। बेन कैपिटल इस कंपनी के लिए 1500 करोड़ रुपए देने को तैयार है। Corporate Central के चौवनवें एपिसोड में हमने आपको बताया था कि इस कंपनी को खरीदने के लिए तीन प्राइवेट इक्विटी कंपनियां बोली लगाने के लिए तैयार हैं, जिसमें से एक बेन कैपिटल भी है। दूसरी खबर, जिंदल स्टील एंड पावर यानी जेएसपीएल तीन अरब डॉलर की पूंजी जुटा सकती है। नवीन जिंदल के नेतृत्व वाली कंपनी पूंजी का इस्तेमाल प्रमोटर की हिस्सेदारी को बढ़ाने के लिए करेगी। एक रिपोर्ट के अनुसार कंपनी के प्रमोटर पूंजी जुटाने के लिए कई बड़े ग्लोबल प्राइवेट क्रेडिट फंड और विदेशी बैंकों से बातचीत कर रहे हैं। दिलचस्प बात यह है कि इस कर्ज का इस्तेमाल ग्रुप कंपनियों में प्रमोटर्स की होल्डिंग यानी हिस्सेदारी को बढ़ाने के लिए किया जा सकता है। तीसरी खबर, रिलायंस रिटेल वेंचर्स की subsidiary कंपनी Reliance Brands film actress Alia Bhatt के चिल्ड्रन वियर ब्रांड Ed-a-Mamma को खरीदने के लिए बातचीत कर रही है। ये सौदा 300 से 350 करोड़ रुपए में हो सकता है। इस सौदे से रिलायंस को अपने चिल्ड्रन वेयर पोर्टफोलियो को मजबूत करने में मदद मिलेगी। Ed-a-Mamma मुख्य रूप से अपने उत्पादों की बिक्री ऑनलाइन करता है और इस बारे में अगले 10 दिन के अंदर दोनों पक्षों में एक सौदे पर साइन किए जा सकते हैं। आपको बता दें कि Ed-a-Mamma की शुरुआत साल 2020 में की गई थी। चौथी खबर, टाटा समूह की एयरलाइन कारोबार से जुड़ी कंपनी एयर इंडिया ने वित्त वर्ष 2022-23 यानी कि एफ वाई ट्वेंटी थ्री के दौरान अपने बही खाते से करीब सात हजार करोड़ रुपए की रकम को राइट ऑफ कर दिया है, यानी कि बट्टे खाते में डाल दिया है। इस कदम से कंपनी का अबिटडार पॉजिटिव हो गया है, यानी कि कंपनी कामकाजी स्तर पर घाटे से मुनाफे में आ गई है। एक रिपोर्ट के अनुसार कई खराब विमान और इंजन के साथ साथ low cost airline Air Asia को हुए नुकसान की वजह से कंपनी को ये राइट ऑफ करना पड़ा है। इस सब के बावजूद एयर इंडिया अपने घाटे को कम करने में कामयाब रही है और earnings before interest, taxes, depreciation, amortisation and restructuring और रेंट कॉस्ट को पॉजिटिव करने में कामयाब रही है। पांचवी खबर, जी एंटरटेनमेंट एंटरप्राइजेस लिमिटेड यानी ZEEL के बोर्ड ने कंपनी के संचालन के लिए एग्जीक्यूटिव्स की एक अंतरिम कमेटी बनाई है। कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर और chief executive officer Puneet Goenka को सेबी के आदेश के खिलाफ सिक्योरिटीज अपीलेट ट्रिब्यूनल यानी सैट से कोई राहत नहीं मिल पाई थी। इसके बाद कंपनी के बोर्ड ने यह कमेटी बनाई ताकि कंपनी का कामकाज जारी रखा जा सके। आपको बता दें कि सेबी ने सुभाष चंद्रा और उनके बेटे पुनीत गोयनका पर रोक लगाई थी कि ये दोनों किसी भी लिस्टेड कंपनी में कोई अहम पद नहीं हासिल कर सकते हैं। इन दोनों ने सेबी के ऑर्डर के खिलाफ सैट में अपील की थी, पर कोई राहत नहीं मिली है, जिसके बाद जी के बोर्ड ने यह फैसला लिया है। छठी खबर, RouteMobile के प्रमोटर्स ने अपनी पूरी सत्तावन पॉइंट पाँच छह फीसदी हिस्सेदारी प्रॉक्सिमस ओपल को बेचने का ऐलान किया है। यह सौदा करीब पाँच हजार नौ सौ बाईस करोड़ रुपए में हुआ है। इस खबर का RouteMobile के शेयरों पर नेगेटिव असर पड़ा है और सोमवार को शेयर करीब आठ फीसदी गिरकर बंद हुआ। एक्सचेंजों को दी गई जानकारी में कंपनी ने बताया है कि प्रमोटर अपने पूरे तीन पॉइंट छह चार करोड़ शेयर बेचेंगे। प्रॉक्सिमस को यह शेयर सोलह सौ छब्बीस रुपये चालीस पैसे की कीमत पर हासिल होंगे। इस सौदे के बाद प्रॉक्सिमस ओपल की ओर से एक पॉइंट छह चार करोड़ शेयरों या छब्बीस फीसदी हिस्सेदारी के लिए ओपन ऑफर भी लाया जाएगा। इस ओपन ऑफर का प्राइस भी सोलह सौ छब्बीस रुपये चालीस पैसे प्रति शेयर ही तय किया गया है, जो कि शुक्रवार की क्लोजिंग के आसपास ही है, जिस वजह से शेयर में बड़ी गिरावट देखने को मिली। सातवीं खबर, Twitter को खरीदने के बाद अब एलन मस्क मुश्किल में दिख रहे हैं। विज्ञापनों से आमदनी आधे से भी कम होने की वजह से Twitter के सामने नकदी संकट खड़ा हो गया है। Twitter के एड रेवेन्यू में करीब पचास फीसदी की गिरावट आई है। इसके अलावा कर्ज के भारी बोझ के बोझ से Twitter का कैश फ्लो भी नेगेटिव हो चुका है। चलिए, तो ये था Corporate से जुड़ा दिन भर का पूरा अपडेट। आप रुख करते हैं शेयर बाजार का, कुछ ऐसे अहम स्टॉक्स पर फोकस करते हैं जिनमें आज दमदार एक्शन देखने को मिला, उसके ऊपर क्या वजह रही है वो भी आपको बताने की कोशिश करेंगे। पहली खबर, स्टॉक ब्रोकिंग कारोबार से जुड़ी प्रमुख कंपनी Angel One का शेयर सोमवार को इंट्राडे में करीब सात फीसदी टूट गया। दरअसल मार्केट रेगुलेटर सेबी ने नियमों, नियमों के उल्लंघन को लेकर कंपनी पर एक पॉइंट छह छह करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। इस खबर की वजह से कंपनी के शेयर टूटकर पंद्रह सौ तिरानवे रुपए पैंतालीस पैसे के निचले स्तर तक एक समय लुढ़क गए थे। कंपनी पर अगले छह महीने तक न्यू ऑथराइज्ड पर्सन्स यानी एपीस को रखने पर भी रोक लगा दी गई है, जिसका इंपैक्ट आज हमने शेयर पर आता हुआ देखा। दूसरी खबर, सोमवार सत्रह जुलाई को कारोबार के दौरान डीमार्ट यानी कि एवेन्यू सुपरमार्ट्स के शेयर चार फीसदी तक टूट गए थे। इंट्राडे में शेयर ने सैंतीस सौ रुपये का लो टच किया था और साढ़े तीन फीसदी की कमजोरी के साथ बंद हुआ। सुपरमार्केट चेन डीमार्ट का संचालन करने वाली कंपनी जून तिमाही के नतीजे इन्होंने पेश किए थे और वो नतीजे काफ़ी निराशाजनक रहे थे। दरअसल कंपनी की बिक्री तो अठारह फीसदी बढ़ी थी, पर मार्जिन में करीब करीब डेढ़ फीसदी के आसपास की कमी आई है, जिसके बाद इस कंपनी के शेयरों को लेकर कई ब्रोकर्स ने नेगेटिव रेटिंग दी है। बीएसई पर कंपनी के शेयर करीब चार फीसदी टूटकर तीन हज़ार छह सौ चौरानवे रुपये तक पहुंच गए थे। तीसरी खबर, Sterling and Wilson renewable energy limited यानी एस डब्ल्यू आर ई एल के शेयर में सोमवार को दो साल की सबसे ज्यादा बढ़त देखने को मिली और शेयर करीब पंद्रह फीसदी की मजबूती लेकर बंद हुआ। कंपनी के जून तिमाही के नतीजे अच्छे रहे, जिसमें कंपनी ने करीब दस तिमाही के बाद पहली बार पॉजिटिव ग्रॉस मार्जिन दर्ज किए हैं। जून तिमाही में शाहपुरजी पलोंजी ग्रुप की इस कंपनी का ग्रॉस मार्जिन करीब ग्यारह पॉइंट तीन फीसदी रहा है। कंपनी की ऑर्डर बुक करीब चार हज़ार नौ सौ तीन करोड़ रुपए की है और कंपनी के शेयर इंट्राडे में करीब अट्ठारह फीसदी तक उछलकर तीन सौ उनचालीस रुपये पचास पैसे तक पहुंच गए थे और कारोबार के अंत में शेयर करीब सोलह फीसदी की मजबूती लेकर तीन सौ तैंतीस रुपये पैंतीस पैसे पर बंद हुआ था। चौथी खबर, अतुल ऑटो का शेयर सोमवार को बारह फीसदी से ज्यादा उछलकर तीन सौ पचहत्तर रुपये पाँच पैसे तक पहुंच गया था और कारोबार के अंत में शेयर करीब ग्यारह फीसदी की तेजी के साथ तीन सौ सत्तर रुपये चालीस पैसे पर बंद हुआ। पिछले एक साल में शेयर में नब्बे फीसदी से ज्यादा का उछाल आ चुका है, लेकिन इस बढ़त के बावजूद दिग्गज निवेशक विजय केडिया ने कंपनी में अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है और इस खबर से सोमवार को शेयर में फिर से उछाल देखने को मिला। विजय केडिया ने जून तिमाही में कंपनी में अपनी हिस्सेदारी सात पॉइंट जीरो पांच फीसदी से बढ़ाकर तेरह पॉइंट सात फीसदी कर ली है, जिसके बाद इस शेयर में एक्शन देखने को मिला। तो इसी के साथ Corporate Central के आज के एपिसोड में बस इतना ही। वक्त है आपसे विदा लेने का, लेकिन चलते चलते आपको बताते हैं कि मंगलवार के बाजार पर कौन से ऐसे अहम इवेंट्स और ट्रिगर्स हैं जो कि खास तौर पर असर डाल सकते हैं। सबसे पहले सत्रह जुलाई की बात करें तो गुजरात में जी ट्वेंटी देशों के वित्त मंत्री और उसके साथ साथ जो सेंट्रल बैंक्स हैं उनके गवर्नर्स की बैठक हो रही है, जिसकी अध्यक्षता वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन कर रही हैं। इस बैठक से क्या फैसला आता है, उस पर बाजार का क्या असर देखा होता है, क्योंकि बाजार लगातार नए रिकॉर्ड हाइज बना रहा है, तो ये देखना होगा कि फैसला क्या आता है और बाजार इस पर कैसे रिएक्ट करता है। IPO मार्केट की जहां तक बात है तो नेटवेब टेक्नोलॉजीज इसका IPO खुला था सत्रह जुलाई को। इस IPO का दूसरा दिन होगा अठारह तारीख को और पहले दिन पाँच बजे तक ये IPO करीब ढाई गुना के आसपास के सब्सक्रिप्शन दिखा चुका है, यानी कि पहले दिन ही निवेशकों ने इस IPO को हाथों हाथ लिया है। साथ ही का नतीजों का सीजन भी चल रहा है, तो दिग्गज नतीजों में इंडसइंड बैंक, ये निफ्टी का शेयर है जिसके नतीजे आएंगे, और आईसीआईसीआई ग्रुप की दो कंपनियां हैं, एक तो है आईसीआईसीआई लोम्बार्ड और दूसरा है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ, इसके नतीजे भी आएंगे। इसके अलावा एल एंड टी टेक्नोलॉजीज, इसके भी नंबर आएंगे और पॉलीकैब, ये कुछ बड़े नतीजे हैं जिसके ऊपर बाजार खास तौर पर फोकस करेगा।
ग्लोबल ट्रिगर्स की जहां तक बात है, यूएस के जून महीने के रिटेल बिक्री के आंकड़े जारी होंगे और साथ ही साथ आईआईपी ग्रोथ के जो आंकड़े हैं उस पर भी यूएस के मार्केट के साथ साथ ग्लोबल मार्केट्स का क्या रिएक्शन आता है ये देखना बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तो Corporate Central के आज के एपिसोड में बस इतना ही। उम्मीद है आपको एपिसोड अच्छा लगा होगा और इससे आपको Corporate जगत के साथ साथ कुछ दमदार एक्शन वाले शेयरों के बारे में भी जानकारी मिल गई होगी। तो मंगलवार 18 जुलाई को आपसे फिर मुलाकात होगी Corporate Central के 60वें एपिसोड में। तब तक आप देखते रहिए Money9. नमस्कार, शुभ रात्रि।